साथियों, 2014 नवंबर में आस्ट्रेलिया के शहर ब्रिस्बेन में नौवा जी ट्वेंटी शिखर सम्वेलन हुआ वहां हमारे प्रधान मंत्री शी नरेंदर मोधी जी ने भाशन दिया और जी ट्वेंटी को कहा कि अंतर राश्ट्रिय सहयोग होना चाहिए काले धन से लड़ने के खिलाफ, काले धन इकटा करने वालों के खिलाफ मनी लॉंडरिंग के खिलाफ जो काले धन को सफेद करते हैं उनके खिलाफ जो शेल कंपनिया हैं दुनिया भर में उनके खिलाफ जो टैक्स मुक्त जगए हैं टैक्स एवन जो हैं उनके खिलाफ हमारे प्रधान मंत्री ने अपनी बुलुंद आवाज उठाई और मांग की की जी ट्वेंटी को इस विचेव पर नित्मी को दिखानी की जरूरत है अगले हफ़ते नौ तारीक को यानि की आज से नौ दिन बाद नई दिल्ली में अठारवा जी ट्वेंटी सिकर अठारवा पहला नहीं दूसरा नहीं दस्वा नहीं अठारवा जी बीस सिकर संवेलन होने वाला और आज सभी अकबारों में अमरीका के अकबार इंग्लेंड के अकबार हमारे देश के अकबारों में खुलासा हुआ है जिस तरीके से एक प्रधान मंत्री के चहीते दोस्त प्रधान मंत्री के पसंदीदा उद्योग पती पुंजी पती ने शेल कंपनियों का इस्तेमाल किया है सेवी के सारे नियमों का उलंगन हुआ है ये सब खुलासा आज अकबारों में है मैं इस पर ज़्यादा नहीं कहूंगा अभी पांच बजे को राहुल गांदी जी आपको संभोजित करेंगे विस्तार से राहुल जी इसके बारे में आपसे बाचीत करेंगे आज शाम पांच बजे मैं बस यही कहूंगा कि 28 जन्वरी से लेकर 28 मार्च दो महिने में कॉंग्रेस पार्टी ने प्रधान मंत्री से सो सवाल पूछे यह हम अडानी के हैं कौन श्रिंख्ला है है हमने यह सवाल उठाए रोज हम तीन सवाल उठाया करते थे आप देख रहे हैं पीछे मेरे पीछे आप देख रहे हैं हम अडानी के हैं कौन अंग्रेजी में और हिंदी में और अलग-अलग भाशाओं में यह छपा गया सो सवाल हमने पूछे प्रदान मंत्री से हमने प्रदान मंत्री को कहा माननिय प्रदान मंत्री जी चुपी तोड़िये और हमने एक ही मांग की कानूनों का उलंगन हुआ हैं लिवेश में पारदर्शता नहीं है शेल कंपनियों का भारी इस्तेमाल किया गया है बीस हजार करोर रुप्या जो यह अडानी के शेल कंपनियों में पाए गये हैं इसके असली मालिक कौन है इसकी कोई जानकारी नहीं है हमने सो सवाल पूछे राहुल जी ने साथ फेब्रिवरी को लोग सभा में अपने भाषन दिया और आप जानते हैं वो भाषन दिने का एक नतीजा बीस दिन बाद उनका डिस्कॉलिफिकेशन हो गया लोग सभा से यह बहुत गहरा मामला है यह अडानी का मामला नहीं है यह मोडानी का मामला है प्रधान मंत्री और अडानी के बीच में क्या रिष्टा है यह असली मुद्दा है मैं ज्यादा और कुछ नहीं कहूंगा आज सुबह पांच बजे को राहुल जी जिन्होंने पिछले एक साल से सवाल उठाया है संसत के अंदर उनको भुगतना पड़ा चार मेने के लिए वो डिस्क्वालिफाई हुए और हमने हमारी पार्टी ने हमारे पार्टी के मंच से सौ सवाल उठाये और एक ही मांग की और आज में वो मांग दोराता हूं कि जेपीजी का गठन होना अनिवारिय है अगर आप सच्चाई जानना चाहते हैं अगर देश को सच्चाई जाने की इच्छा है हकीकत क्या है रास क्या है एक मात्र रास्ता जेपीजी का रास्ता है तो आज भी हम जेपीजी की मांग धोराते हैं आज का जो बड़ा खुला सा हुआ है फिल एक बात यही सावित करता है कि हमारे संस्था नाकाम हुआ है नियमों का उलंगन हुआ है आंक खुला है और कानून का उलंगन हो रहा है नाक के नीचे कानूनों का उलंगन हो रहा है सरकार की पूरी जानकारी उने के बावजूद यह उलंगन हो रहा है तो सिर्फ एक ही मांग है जेपीजी का गठन होना जरूरी है अभी वक्त है कि जेपीजी का गठन हो और जान शुरू हो और डीटेल इसके बारे में आप से पांच बज़े को बाच्चीत करेंगे